आज मैं आपके सामने Kalakand Burfi बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनती है दानेदार Kalakand Burfi. इसे हम किसी भी व्रत में बना सकते हैं और ये बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे बनाने के लिए देखिए, इसके लिए मैंने दो लीटर दूध लिया है और इसको मैंने भारी तले की कढ़ाई में रखा है। सबसे पहले हम इसको दूध को गाढ़ा होने तक पकाएँगे। जब इसके आधे से ज़्यादा दूध फूक जाएगा तब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। ये मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है और इसको बिल्कुल बारीक कर लिया है हाथ से। अब दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है, अब इसे हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसे और ज़्यादा पका लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और ये जब बिल्कुल थिक हो जाएगा तब तक हमें इसे पकाना है लगातार चलाते हुए। और नीचे तली तक इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि तली में दूध चिपके नहीं, जले नहीं। चारों तरफ जो मलाई होगी उसे भी हम खुरसते रहेंगे और दूध में मिक्स करते रहेंगे। एक चम्मच मैंने elichi powder डाला है। जब ये काफ़ी थिक हो गया है उसके बाद, और मैं आधा कप चीनी डाली है, थोड़ी सी और डालूँगी, अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना भी आपको खाना पसंद हो। अभी थोड़ा और पकाएँगे, जब ये बिल्कुल थिक हो जाएगा तब तक हमें इसे पकाना है। एक मैंने ये ट्रे लिए, इसमें हम घी लगा लेंगे, अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अच्छे से मैंने चारों तरफ इसमें घी लगा दिया है। अब ये काफ़ी थिक हो गया है, इसे हम ट्रे में पलट देंगे। अब इसको जमने देंगे, थोड़ी देर बाद हम इसे कट करेंगे। आप चाहें तो फ्रीज में रख के भी इसे थोड़ी देर बाद कट कर सकते हैं या फिर बाहर ही ठंडा होने के बाद कट कर लेंगे। आधा घंटे बाद इसको हम कट कर लेंगे, छोटे बड़े जैसे चाहें इस तरह से पीसों में कट कर लेंगे। आप चाहें तो ऊपर से ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाले हैं, प्लेन रखी है। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो इसे आहिस्ता से किसी स्पून से और छुर या छुरी की सहायता से निकाल लेंगे।
ये हमारी दानेदार Kalakand Burfi बनकर तैयार हो गई है। सभी पीसों को इसी तरह से निकाल लेंगे।